नमस्कार किसान भाइयों, किसान साथियों, सरसों की फ़सल में अब फलियाँ बननी स्टार्ट हो चुकी है। 80 परसेंट किसान भाइयों की जो सरसों है, वो अब फूल पे चली हुई है, फलियाँ बननी स्टार्ट हो चुकी है। इस समय पे अगर हम एक स्प्रे इस अपनी सरसों पे लगा दें तो निश्चित रूप से हमारा जो सरसों का उत्पादन है वो बढ़ेगा। क्योंकि किसान साथियों, जो फलियाँ बनती है, अगर उसके अंदर दाने मोटे हम किसी प्रकार से कर दें तो निश्चित रूप से उनमें तेल की मात्रा बढ़ेगी, उत्पादन पे बहुत ही ज़बरदस्त रिज़ल्ट आपको इसी एक स्प्रे का देखने को मिलेगा। किसान भाइयों, सरसों की फ़सल पे मैं दो तीन वीडियो बना चुका हूँ कि पहला पानी हमें कब देना चाहिए, दूसरे पानी में हमें कौन कौन से खाद डालने चाहिए, पहले पानी पे हमें कौन से खाद डालने चाहिए। और किसान भाइयों, बुआई के समय सरसों की फ़सल में कुछ बहुत ही स्पेशल फर्टिलाइज़र हमें डालने पड़ते हैं किसान साथियों, जिससे हमारी सरसों में ज़्यादा कल्ले निकले, ज़्यादा तेल हमारे दानों में बने, सरसों के जो दाने हैं वो मोटे हो जाएँ, फलियाँ ज़्यादा आए। तो सारी की सारी जानकारी तो हर एक वीडियो में देना बहुत मुश्किल रहता है, इसीलिए मैं कहता हूँ किसान साथियों, चैनल को सब्सक्राइब करिए। समय समय पे आपको सरसों, धान, गेहूँ, गन्ना सभी फ़सलों पे मैं बहुत अच्छी अच्छी वीडियो देता रहता हूँ। किसान भाइयों, पहला पानी मैंने आपको बताया था कि जब आपका खेत मांगे, क्योंकि मिट्टी पे भी निर्धारित रहता है, कहीं पे कड़ी बहुत मिट्टी रहती है, कहीं पे रेतीली मिट्टी है, तो उस पे भी डिपेंड करता है। वैसे 30-35 दिन पे हमें सरसों में पहला पानी देना चाहिए। दूसरा पानी कुछ मेरे किसान भाई अभी दे रहे हैं 70 दिन के आसपास, पैंसठ दिन के आसपास। और किसान साथियों, बुआई पे मैंने बताया था कि सरसों की फ़सल में सल्फ़र के बिना हमें कभी भी बुआई नहीं करनी चाहिए और डीएपी और सल्फ़र बहुत ही मस्ट, बहुत ही आवश्यक खाद है। फास्फोरस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है सरसों को। किसान साथियों, दूसरे पानी पे मैंने आपको बताया था कि या तो एसएसपी या एनपीके का अगर आपको बैग मिल जाता है, या किसान साथियों सागरिका या बायोविटा आपको 10 केजी लेनी है प्रति एकड़, और उसके साथ आपको दूसरी बार में भी केवल एक केजी प्रति बीघा के हिसाब से अगर आप सल्फर दोबारा भी डाल देंगे तो बहुत ही बम्पर उत्पादन आपकी सरसों देगी। अब किसान भाइयों, क्योंकि स्थिति आ चुकी है कि आपकी सरसों में अगर आपने सारे ये काम किए हैं, दाने फलियाँ बननी स्टार्ट हो चुकी हैं, फूल बहुत अच्छा आपकी सरसों पे आ चुका है, तो किसान साथियों इस टाइम पे ये लास्ट स्प्रे अगर आप अपनी सरसों पे लगा देंगे, इसके बाद आपको कोई भी काम करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसके बाद आपको कोई भी खाद डालने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। किसान साथियों, आपको लेना है एक के जी तेरह जीरो पैंतालीस खाद घुलनशील, किसी भी अच्छी कंपनी का ले सकते हैं, इफ्को का, सरदार वालों का, या किसी भी अच्छी कंपनी का आप ले लीजिए, एक के जी तेरह जीरो पैंतालीस। किसान भाइयों, इसके अंदर नाइट्रोजन है। नाइट्रोजन सरसों की फसल में बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट दिखाएगा। किसान भाइयों, हमारी सरसों की फसल जितनी हरी भरी रहेगी उतना ही ज़बरदस्त फोटोसिंथेसिस उसमें होगा और हमारी जो फसल है उसमें दाने बहुत ज़्यादा बनेंगे, बहुत अच्छी प्रकार से बनेंगे।
इसलिए नाइट्रोजन की मात्रा इसमें ज़रूर लेनी है। तेरह ज़ीरो पैंतालीस लेना है, अगर आपको ये ग्रेड मिल जाए तो बहुत ही अच्छा है। क्योंकि आपने फास्फोरस का इस्तेमाल बेसल डोज में किया है किसान भाइयों, एक बैग मैंने डीएपी का बताया है तो आपको ज़ीरो परसेंट लेना, यानी तेरह ज़ीरो ज़ीरो परसेंट फास्फोरस लेना है। फास्फोरस हमें इस स्प्रे में नहीं लेना। उसके बाद 45 परसेंट इसमें पोटास की मात्रा मिलेगी किसान भाइयों आपको। पोटास इस समय पे बहुत ही ज़बरदस्त रिज़ल्ट आपकी फ़सल को देगा। एक तो इस टाइम पे बहुत ही ज़्यादा ठंड पड़ने लगती है, हो सकता है कि कहीं कहीं क्षेत्र में पौधे स्ट्रेस में आना भी शुरू हो जाते हैं, तो पोटास बहुत ही ज़बरदस्त लाभ हमें पहुंचाता है पौधों को स्ट्रेस से बचाने में। तने की मोटाई हो, दाने की मोटाई हो, इस पे बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट हमें पोटास से मिलता है, तो हमें इसमें पोटास ज़रूर ऐड करना है। किसान साथियों तेरह जीरो पैंतालीस इसीलिए मैंने आपको बताया है। इसके बाद आपको लेना है बोरोन। किसान साथियों बोरोन लेना है एक लीटर प्रति ग्राम, यानी कि अगर आप 20 लीटर की टंकी से स्प्रे करेंगे तो आपको 15 से 20 ग्राम ही बोरोन लेना है, इससे ज्यादा मात्रा नहीं लेनी। अगर आप बोरोन नहीं लेना चाहते किसान साथियों, बोरोन का बहुत बेहतरीन रिजल्ट आपको दिख देखने को मिलेगा इस समय पे। अगर आप बोरोन नहीं लेना चाहते तो इसमें आप लिक्विड बायोविटा लीजिए या लिक्विड सागरिका लीजिए या और, और कोई भी आप प्लांट ग्रोथ प्रमोटर ले सकते हैं किसान भाइयों। तेरह जीरो पैंतालीस के साथ या तो बोरोन ले लीजिए या आप सागरिका या बायोविटा ले लीजिए। बोरोन को अगर आप हटाना चाहते हैं तो इनमें से कोई एक प्रोडक्ट आप ले लीजिए, दोनों का एक ही रिजल्ट है, सागरिका सस्ती आती है। किसान साथियों अगर आपने इस समय पे ये स्प्रे कर दिया, आपकी जो फलियाँ हैं वो बहुत लंबी बनेंगी और लंबी फलियों में ज़्यादा दाने बनेंगे और पोटास की वजह से दाना मोटा होगा और किसान साथियों तेल की जो मात्रा है वो बढ़ेगी और हमारा जो उत्पादन है वो एक एक बीघे में दो क्विंटल से कम तो जाना ही जाना नहीं है, ऊपर ही निकलेगा किसान भाइयों। एक चीज़ और मैं बताऊँ कि मात्रा आपको नहीं बढ़ानी बिल्कुल भी, कि भाई कुछ मेरे किसान भाई क्या करते हैं कि डोज ये समझते हैं कि भाई पाँच बीघे में एक किलो से होगा क्या लिक्विड, मैं इसमें ज़्यादा नहीं। किसान भाइयों आप गन्ना फसल में तो थोड़ी बहुत मात्रा इधर उधर कर सकते हैं, लेकिन जो हमारी गेहूँ की या सरसों की फसल है उसमें आपको मात्रा इधर उधर नहीं करनी और रिकमेंडेड जो डोज है हमारी वो ही हमें डालनी चाहिए। तो किसान साथियों एक के जी तेरह जीरो पैंतालीस प्रति ग्राम अगर आप चाहें, आपने अगर सागरिका या बायोविटा ज़मीन में डाल दी थी दूसरे पानी पे तो आप बोरोन लीजिए, और अगर आपने दूसरे पानी पे नहीं डाली है तो आप एक ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से बोरोन का इस्तेमाल करिए। किसान भाइयों, ये स्प्रे कर दीजिए। एक एकड़ में कम से कम आठ टंकी जो पंद्रह से बीस लीटर की होती है वो लगनी चाहिए। पानी की जो मात्रा है वो बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ानी और बहुत कम भी नहीं करनी किसान भाइयों, नहीं तो फसलों पे विपरीत प्रभाव पड़ते हैं। या तो घोल बहुत पतला हो जाता है या या टाइट रह जाता है। तो किसान साथियों, ये स्प्रे करिए, मात्र दो सौ पचास रुपये के खर्च में आपकी जो सरसों है वो बहुत ही ज़बरदस्त उत्पादन आपको देगी। और इसके बाद अगर आपने बेसल डोज भी वो डाल दी जो मैंने बताई थी और पहले पानी पे भी आपने वही डाल दिया जो मैंने आपको बताया था, तो इस स्प्रे के बाद आपको कोई भी खाद सरसों में देने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। केवल आपको एक ध्यान करना है कि अगर आपने अपनी सरसों की बुआई सही समय पे करी हुई है तो कोई भी रोग आने का खतरा बिल्कुल भी सरसों में नहीं है। और अगर आपने थोड़ा लेट बुआई करी है या आपको लग रहा है कि भाई मेरी सरसों में कोई रोग आ गया, केवल उस चीज़ का आपको ध्यान रखना, तो आपको एक फंजीसाइड लेना है। कार्बनडाजिम मैनकोजेब बहुत अच्छा और बहुत सस्ता और बहुत आसानी से मिलने वाला जो फंजीसाइड है वो आपको 250 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से स्प्रे कर देना है। लेकिन जब हल्के गर्म दिन आने स्टार्ट हो जाएंगे तब आपको ये ध्यान रखना, तभी सरसों में रोग आता है, रोग आने की संभावना ज़्यादा होती है। अभी इस समय पे सही टाइम पे बोई हुई सरसों में कोई भी रोग नहीं है बिल्कुल भी, मौसम भी बिल्कुल अनुकूल है। तो किसान साथियों, थोड़ा सा रोग का ध्यान रखना और को ये स्प्रे के बाद आपको कोई भी अन्य खाद आखिर तक लगाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसी में ही सरसों आपकी दो कुंटल से ऊपर प्रति बीघा के हिसाब से उत्पादन देके जाएगी। और अगर रोग आता है तो ही आपको फंजीसाइड लगाना, वरना समय पे बोई हुई सरसों में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी किसान भाइयों। धन्यवाद।